35 रुप्या का recharge जीओ यूजर के लिए ज़रुई ऐसा फ्रेंड बहुत सारे लोग कॉमेंट कर रहे थे तो मैंने सोचा एक वीडियो बना कर आप लोगों को बता दूँ क्या जीओ यूजर के लिए 35 रुप्या का रिचार्ज जरुई है या 35 रुप्या का रिचार्ज किसके लिए जरूरी है तो फ्रेंड अगर आपके भी मन में कोई डाउट है कि किया जीयो यूजर को भी 35 रुप्या का रिचार्ज कराना जरूरी है तो फ्रेंड वीडियो कौन तक जरूर देखेगा तो चलिए फ्रेंड वीडियो इस्टार्ट करते हैं लेकिन आगे बाढ़ने से पहले फ्रेंड अगर सब्सक्राइब नहीं कि आपने हमारे चनल को तो सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकोन जरूर प्रेस कर दें क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ तो चलिए फ्रेंड वीडियो इस्टार्ट करते हैं मेरा नाम है बादल और आप देख रहे हैं ट्रेक दल चलिए फ्रेंड जल्दी से जान लेते हैं क्या 35 का रिचार्ज जियो यूजर के लिए जरूई है तो फ्रेंड पिछले दिनों 35 का रिचार्ज जो आया था वह एड बोड़ा फॉन एर टेल और आइडिया के यूजर के लिए आया था यहाँ पर कमपनी ने कहा था कि 35 का अगर आप रिचार्ज नहीं कराते हैं मिनिमाम 28 दिन में तो आपके सिम को बंद कर दिया जाएगा लेकिन यहाँ पर जियो के लिए कोई भी ख़बर नहीं थी इसलिए अगर आप जियो यूज करते हैं तो आपको निरास होने की फोन में तो आपको मिनिमाम यहाँ पर 98 रुपया वाला प्लान है जिसके तहत आपको 28 दिन की बैलेडिटी मिल जाती है 28 दिन के लिए अलिमिटेट कॉल मिलता है साथी फ्रेंट यहाँ पर दो जीवी डाटा भी आपको दिया जाता है जिसे आप 28 दिन में कभी भी यूज क कॉल दिया जाता है साथी फ्रेंट यहाँ पर डेड़ जीवी डाटा पर दे दिया जाता है और वही पर बात करें जियो फोन वालों की तो यहाँ पर जो प्लान है मिनिममम रिचार्ज 49 का है जिसकी बैलेडिटी आपको 28 दिन होती है यहाँ पर आपको अनलिमिटेट कॉल क सुबसा मिलता है साथी फ्रेंट एक जीवी डाटा दिया जाता है जिसे आप 28 दिन में कभी भी यूज कर सकते हैं इस तरह से फ्रेंट जीओ यूजर के लिए 35 का प्लान बिल्कुल नहीं है जीओ वालों के लिए बिल्कुल अलग प्लान है तो सारे प्लान मैंने आपको बत की नहीं तो फ्रेंट मिलते हैं आपसे एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए